अगर आप एक नॉंस्टिक लेना जा रहे हैं और नॉंस्टिक को किस तरीके से यूज करना है ये भी सर्च कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सई वीडियो पे हैं इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा जिससे आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा साथ ही साथ आपको कौन सा नॉंस्टिक खरीना चाहिए उसका भी आइडिया मिल जाएगा आज हम आपके लिए कर आए हैं प्रेस्टीज के सरफ से उसका ओमेगा डिलक्स ग्रेनाइट सेट हाँ ये वाले एक ऐसा ग्रेनाइट सेट है जो कि हमें थ्री पीस के साथ मिलता है और इसके जो नॉनस्टिक करते हैं जो इसमें आपको कडाई मिलती है यह मिलती है 240 mm की जो कडाई है जनल यूस हो सकता है टू टू फॉर पीपल के फूड प्रेपरेशन के लिए यह होती है ग्यास इंडक्शन कम्पार्टबल इसमें क्या होता है यह पीछे की तरफ प्लेट लगे होती है जो आपकी इंडक्शन गयास सबदो चलेगी अब बात करने हैं इसकी कोटिंग के यह वहती है फाइफ फॉर फ्रीप होती है और बहुत ही बहुत ही चीज मिल जाती है कि कम्पनी कहती है इसमें आप स्टील का चला सकते है उसकी भी बात अभी हम आगे करेंगे वीडियो में पहले इसक के फ्राइपान की फ्राइपान जो होता है वो भी 240 mm का मिलता है आपको जो की ग्रेनाइट फिनिश के साथ ही साथ है और इसमें आपको यह चीज जान रचनी है कि जितनी भी चीज़े आप फास्ट कुकिंग प्रिपेर करते हैं तो वह उसके लिए यह यूटेंसिल बहुत बात है हमेशान जिर्क को फास्ट करे लेगा जिब है और उसके बात कर लेते हैं इसके साइज की बात है जोmbносि रखेंका है ये यह चीजया इससके यह था है जो होता है इसका घ्रैनाइट फिन्इश में आता है इसका बना सकते हैं अगर आपको रोटी वनानी है तो गलती से अपने फिक में रोटी ना जिसकी वज़े से ओवर हीट हो जाएगा साथी साथ ओवर होने के साथ डिफॉर्म भी हो सकता है और इसमें हीट बहुत कम लगती है कभी भी आप नॉन्सिक यूज करते हैं तो उसको यह समझें कि प्रीहीट करने की ज़रवत नहीं बढ़ती है जब भी आपका मटेरियल उसकी बानी नहीं हो जाता है तब तक यह चाहते हैं तो तक यह कूल डाउन नहीं हो जाता है इसको नहीं चुना है, गरम-गरम तबा हम पानी में डाल देते हैं, जो सबसे बड़ी गलती करते हैं, जिसकी वज़े से heat shock, cold shock की वज़े से इसकी coating खराब होती है, पहला reason यह होता है, कोटिंग खराब होने का, कि हम heat shock और cold shock देते हैं, अब हम बात करते हैं, खड़ाइल भी, अगर हम खड़ाइल भी बात करते हैं, तो इसमें अगर जैसे हम कोई भी चीज़ प्रिपेर करते हैं, तो यह होता है कि इसमें इस तरीके से रख देते हैं, उसके इसके अंदर food material बना रहता है, तो non-stick यूज़े करते हैं, हमेशा ध्य करके रखते हैं, तो उसमें इसको हटा लिजे, तुरण तुरण गरम-गरम में ये किसी भी dry close से इसको clean कर लिजे, specially इसके रिपेर्स के तरफ clean करिएगा, और clean करने के बाद इसको ठंडे होने के लिए रख दीजा, जब यह ठंडा हो जाए तो easily कभी भी आप अप अगर वा रहेगी, plus सबसे important चीज होती है, ये वाली जो coating होती है, सबसे ज़्यादा बहतर लगती है, मुझे, क्योंकि याली coating आपके 5 layer की होती है, और steel spatula इसमें चला सकते हैं, हाजी, मगर steel spatula का चला सकते हैं, इसमें आप, steel spatula आप वो चला सकते हैं, जो कि rounded corners होते हैं, हाजी, ये कभी इसमें कौन सा steel spatula चलेगा, generally क्या होता है, अगर आप non-stick यूज कर रहे हैं, और इसमें आपको steel spatula चलाना है, तो आप इसमें rounded corners का steel spatula बहुत easily चला सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपको roughly यूज नहीं करना चाहिए, plus इसके other options भी हो सकते हैं, wooden spatula आपके पास है, तो आप कर सकते हैं, वैसे set के साथ नहीं मिलता है, अब बात करते हैं, इसकी pricing, अगर ये आपको पसंद आता है, तो ये इस समय आ रहा है, 3,600, 180 का, generally इसकी ये नई pricing है, इससे पहले 3,500 का था, बट इसमें अच्छा खासा discount आपको मिल जाएगा, अगर आप markets से ले सकते हैं, अगर आप link च अगर आपको purchase करना है, तो आप इसको तुरंद purchase कर सकते हैं, link मैंने description box में रख दिया, अगर आपको ये पसंद आता है, और आपको लगता है, ये आपके utility के हिसाब से है, जल जल दी cooking, fast cooking, अगर आप करते हैं, तो आपके लिए ये utensil बहतर हो सकता है, अगर ये video थोड़ी informative आपको लगी हो, तो अपने friends के साथ share कर लीजेगा, और हमारे चानल को subscribe करना ना भूलिएगा, thank you so much, keep supporting us